वेलकम एवरीवन, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, कैसा हो कि एक छोटा सा स्पैरो एक स्ट्रोक की फैमिली में आना चाहता हो। उसे लगता हो कि वो भी एक स्ट्रोक ही है और माइग्रेशन के चक्कर में वो सीधा अफ्रीका तक पहुंच जाता है। तो क्या वो अपनी फैमिली से मिल पाएगा या फिर वो अपनी हिम्मत बीच में ही तोड़ देगा? मूवी की स्टार्टिंग में हम एक स्पैरो को देखते हैं जो कि जल्दी से अपना खाना ढूंढ के घर जाना चाहता था, क्योंकि आज उसका बेटा आने वाला था इस दुनिया में। वो अपने बेटे के खाने के लिए एक लड़के के मुंह से कुकी तक भी छीन लेता है और सीधा अपने घर पे पहुंच जाता है। उन्होंने अपने बेटे का नाम भी रख लिया था, उसका नाम उन्होंने रिचर्ड रखा था। लेकिन तभी वहाँ पे एक बड़ी सी कैट आ जाती है। ये स्पैरो कपल उस कैट से लड़ने की कोशिश करते हैं ताकि वो उसके बच्चे को कुछ ना कर सके। इसी के साथ सीन यहाँ पे एक अरोरा नाम के स्टॉक के ऊपर शिफ्ट होता है जो कि अपना खाना खा रही थी, यानी कि मछलियाँ पकड़ रही थी। उसी समय उसे आवाज आती है कैट के चिल्लाने की। जब वो उस जगह पे पहुंचती है तो वहाँ उसे कोई भी नहीं दिखाई देता और तभी एक पत्ते के नीचे से वही छोटा सा स्पैरो निकल के बाहर आता है। अरोरा जैसे ही पूछती है कि तुम कौन हो और तुम्हारे पेरेंट्स कहाँ पर है, तभी रिचर्ड सीधा आता है और जाके अरोरा के गले लग जाता है। उसे लगता है कि वही उसकी मॉम है। अरोरा को पता चल गया था कि इसके आसपास में कोई भी नहीं है और ये बच्चा खतरे में भी हो सकता है, इसी के कारण वो उसे अपने साथ ले जाती है। अरोरा का एक बेटा था जिसका नाम मैक्स था। मैक्स भी जब रिचर्ड को देखता है तो बड़ा खुश हो जाता है। जिसके बाद अरोरा का हस्बैंड क्लॉडियस यहाँ पे आता है, लेकिन उसे रिचर्ड बिल्कुल पसंद नहीं आता क्योंकि वो उनके जैसा नहीं था। वो अरोरा से पूछता है ये कौन है और यहाँ कैसे आ गया। तभी रिचर्ड भागता हुआ आता है और सीधा क्लॉडियस के गले लग जाता है। क्लॉडियस अरोरा को कहने लगता है कि ये हमारे जैसा नहीं है और आगे जाके ये हमारे साथ सर्वाइव नहीं कर पाएगा। लेकिन अरोरा कहती है अभी के लिए हम इसे अपने साथ रख लेते हैं जब तक हम माइग्रेशन नहीं करते हैं, यानी कि जब तक हम यहाँ से किसी दूसरी जगह नहीं जाते। और अब तो क्लाउडियस भी मान चुका था। मैक्स और रिचर्ड की दोस्ती बहुत अच्छी थी, वो उसे बिल्कुल अपने भाई के जैसे माना करता था। अब वो समय आ गया था जब सारे स्ट्रोक यानी कि बगुले मिलके एक दूसरी जगह पे जाने वाले थे। क्लॉडियस अरोरा को समझाने लगता है कि अब हम रिचर्ड को अपने साथ नहीं रख सकते, उसे यहाँ अकेला रहना होगा। रिचर्ड बहुत छोटा है जो कि इतनी लंबी दूरी तक नहीं जा सकता। अरोरा का कहना था लेकिन वो तो छोटा है और वो अकेला कैसे रहेगा यहाँ पे। क्लॉडियस अपनी फैमिली को अपने साथ चलने के लिए कहता है और रिचर्ड को कहता है तुम अभी थोड़ी देर के लिए यहाँ पे रुको, हम जल्दी आ जाएंगे। लेकिन रिचर्ड उनकी बात नहीं मानता और उनका पीछा करते करते यहाँ तक पहुंच जाता है। वहाँ जाने के बाद उसे पता चलता है कि उसके फादर बाकी सारी उसकी कम्युनिटी से बात कर रहे हैं। कल की डेट में माइग्रेशन स्टार्ट हो जाएगा और कल सुबह इन सबको अपना अपना सफर तय करना है। रिचर्ड ये सारी बातें सुन ही रहा था और तभी उसका पैर फिसलता है और वो जाके सीधा इनके बीच में गिर जाता है। क्लॉडियस अब रिचर्ड को नहीं समझा सकता था, इसी के कारण वो रिचर्ड को कहता है कि तुम एक स्ट्रोक नहीं हो, तुम हमारे जैसे बिल्कुल नहीं हो। लेकिन रिचर्ड तो ये बात मानने के लिए तैयार ही नहीं था। वो कहता है कि अभी तो मैं छोटा हूँ ना, मैं बड़ा हो जाऊंगा तो बिल्कुल आपके जैसे दिखने लगूंगा। अब अरोरा को भी लगता है कि शायद रिचर्ड को सच्चाई बताने का समय आ गया है। वो रिचर्ड को अपने साथ उसी जगह लेके आती है जहाँ पे पहली बार रिचर्ड उसे मिला था। वो बताती है कि मैं जब यहाँ पे आई थी तो तुम्हारे घर से कोई भी यहाँ पे नहीं था, तुम अकेले थे, इसी कारण मैं तुम्हें अपने साथ ले आई थी। रिचर्ड अरोरा की भी बात नहीं मानता और कहता है कि मैं आपका ही बेटा हूँ, आप झूठ बोल रहे हो। वो गुस्सा हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। मैक्स भी अपने डैड को समझाता है कि हम रिचर्ड को ऐसे अकेला छोड़ के नहीं जा सकते, लेकिन क्लॉडियस ये बात क्लियर कर चुका था कि स्पैरो बहुत छोटे होते हैं और वो इतनी ऊंची उड़ान नहीं भर सकते।
जिसके बाद वहाँ रिचर्ड पहुँच जाता है, जो कि एक बहुत लंबा चक्कर लगा के आया था और वो कहता है कि कल की उड़ान के लिए वो बिल्कुल तैयार है। उसे पता चलता है कि उसका भाई काफी उदास है, जिसके बाद ये सारे के सारे सो जाते हैं। अगली सुबह रिचर्ड के उठने से पहले ही बिना आवाज किए ये सारे के सारे माइग्रेशन के लिए निकल जाते हैं। एकदम से बारिश आना स्टार्ट हो जाती है और रिचर्ड की आंखें खुल जाती है और वो अपने आसपास देखता है कि उसके फैमिली मेंबर है ही नहीं। वो उन्हें बुलाता है, बहुत आवाजें देता है, लेकिन कोई भी उसकी तरफ मुड़ के नहीं देखता। रिचर्ड उनकी तरफ जाने की कोशिश भी करता है, लेकिन तेज तूफान के कारण वो वहीं नीचे गिर जाता है। इतनी तेज सर पे लगने से वो बेहोश ही हो जाता है। रात होने पे उसके पास एक आउल आता है जिसका नाम ओल्गा था। रिचर्ड को लगता है कि शायद कोई और दूसरा जानवर है जो कि उसे खाने के लिए आया है, इसी के कारण वो डर के छुप जाता है और बड़े मासूमियत से ये भी पूछता है कि क्या वो अफ्रीका पहुंच गया है, क्योंकि वो तो अपने फैमिली के पीछे पीछे आया था और वो अफ्रीका के लिए ही निकला था। ओल्गा को थोड़ा डाउट होता है और वो पूछता है कि तुम एक स्पैरो हो, आखिर तुम अफ्रीका क्यों जाना चाहते हो। जिसके बाद रिचर्ड अपना क्लेरिफिकेशन देना स्टार्ट करता है कि वो एक स्पैरो नहीं है, बल्कि वो तो एक स्ट्रोक है। वो कहता है कि वो तो बस अपने लोगों से बिछड़ गया है और वापस उनके पीछे पीछे चला जाएगा। वो अकेला उड़ने भी लगता है, लेकिन उसे ये समझ नहीं आता कि आखिर अब वो वापस से शुरुआत कहाँ से करे। और उसी समय कुछ चमगादड़ उसके ऊपर काफी बुरा हमला कर देते हैं, लेकिन ओल्गा फिर से आ जाता है और रिचर्ड की जान बचा लेता है। ये सब आपस में भाग ही रहे थे क्योंकि चमगादड़ों ने इनका पीछा अभी तक नहीं छोड़ा था। तभी यहाँ पे एक गाड़ी आती है और इन तीनों बैट्स का एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि ओल्गा उसे बहुत अच्छा लगा था। इसी कारण वो कहता है कि क्या तुम मेरी मदद करोगे अफ्रीका तक जाने में। ओल्गा पहले तो नाटक करता है, लेकिन बाद में बात मान जाता है। अगली सुबह जब रिचर्ड की आंखें खुलती है तो वो खुद को एक बस के ऊपर पाता है और ओल्गा को उठाता है कि बताओ आखिर हम कहाँ तक पहुँच गए। ओल्गा कहता है कि रात हो गई थी और मुझे काफी नींद आ रही थी, इसी के कारण मैं इस बस पे बैठ गया, लेकिन इन्हें ये नहीं पता कि आखिर ये पहुँच कहाँ गए हैं। तभी वहाँ पे कुछ स्पैरोज आ जाते हैं जो कि बताते हैं कि ये सब अभी फ्रांस के अंदर पहुँच गए हैं। जिसके बाद ये कुछ डव से मिलते हैं और उन कबूतरों से पूछते हैं कि क्या उन्होंने बगुलों के झुंड को देखा है, जहाँ पे वो बताते हैं कि यहाँ से बगुलों का झुंड साउथ की तरफ निकल गया है। जिसके बाद सीन एक पैरेट के ऊपर शिफ्ट होता है जिसका नाम किकी था। उसे इस पिंजरे के अंदर कभी रहना ही नहीं था, बल्कि उसे तो एक सिंगर बनना था। उसे पता चलता है कि इटली की ट्रेन जल्दी यहाँ से निकलने वाली है। वो बहुत कोशिश करता है उस पिंजरे को तोड़ने की, लेकिन वो ऐसा कभी भी नहीं कर पाता था। उसे पता चलता है कि उसके टेरेस पे कोई और दो पक्षी बैठे हैं, इसी कारण वो उन्हें आवाज देके नीचे बुलाता है। वो रिचर्ड को कहता है कि अगर तुमने मेरा पिंजरा खोल दिया तो मैं तुम्हें अफ्रीका तक ले जाऊंगा। असल के अंदर किकी को भी नहीं पता था कि अफ्रीका कहाँ है, लेकिन उसे इस पिंजरे से बाहर निकलना था। रिचर्ड उसका पिंजरा खोल देता है, लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि किकी को तो उड़ना ही नहीं आता था। ओल्गा अभी भी किकी की मदद करता है और रिचर्ड भी बेचारा उसे पकड़े हुए ही था। काफी देर हो गई थी, लेकिन अभी भी किकी उड़ने के लिए तैयार नहीं था। इसी के कारण ओल्गा उसे छोड़ देता है और कहता है कि अब खुद से उड़ो। किकी पहली बार उड़ रहा था और उसे उड़ना भी नहीं आ रहा था। काफी लोगों से भिड़ता भिड़ता वो आखिरकार उड़ना सीख रहा था। ये तीनों ही स्टेशन पहुंच जाते हैं, जिसके बाद एक ट्रेन पकड़ते हैं जो कि इटली की तरफ जा रही थी। किकी बताता है कि अगली सुबह हम अफ्रीका में उठेंगे। रात होने पे तीनों ही सो जाते हैं और किकी अगली सुबह इन दोनों के उठने से पहले से ही उठ के यहाँ से भाग जाता है। ओल्गा और रिचर्ड जब उठते हैं तो उन्हें पता चलता है कि किकी तो यहाँ से गायब हो गया है, आखिर वो कहाँ गया होगा। बाहर आके वो उसे हर जगह ढूंढते हैं। बाहर आने के बाद कुछ क्रोज उन्हें बताते हैं कि ये तो इटली में पहुंच गए हैं। जिसके बाद अब इन दोनों को किकी पे बहुत गुस्सा आता है कि किकी ने आखिर इन्हें क्यों धोखा दिया। यहाँ ओल्गा अभी भी रिचर्ड को समझाने की कोशिश ही कर रहा था कि तुम्हें अपनी जिद छोड़ देनी चाहिए, तुम एक स्पैरो हो, तुम एक बगुले नहीं हो। जिसके बाद तो अब रिचर्ड की ओल्गा से भी फाइट हो जाती है और वो चिल्लाता है कि मैं एक बगुला हूँ और इतना गुस्सा हो जाता है कि वहाँ से अकेले चले जाता है। क्योंकि उस जगह पे पहुँच जाता है जहाँ पे बर्ड सिंगिंग का कॉम्पिटिशन चल रहा था। वो बैक स्टेज पे खड़ा था। वहाँ उसे पता चलता है कि जिस गाने की वो प्रैक्टिस कर रहा था वही गाना किसी और पैरेट ने गा दिया, जिसके कारण किकी को बहुत बुरा लगता है। वो अकेला ही बैठ के रो रहा था और तभी उसे बाहर बैठे कुछ पक्षियों से पता चलता है कि एक स्पैरो ऐसा है जो कि इतने बड़े ओशन को पार करने वाला है। उसे पता चलता है कि ये और कोई नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ रिचर्ड ही हो सकता है। उसे पता था कि रिचर्ड इतने बड़े समुद्र को पार नहीं कर सकता, इसी के कारण वो रिचर्ड को बचाने के लिए जाता है। जैसे ही ओल्गा से वो मिलता है तब तो ओल्गा उस पर बहुत भड़कता है और पहले तो उसे बुरी तरीके से मारता है कि आखिर तुमने हमें धोखा क्यों दिया था। किकी उसे सॉरी बोलता है और उसके बाद बताता है कि हमें रिचर्ड की मदद करनी होगी, वो अकेले ही इस इतने बड़े ओशन को पार करने वाला है। जिसके बाद अब ये दोनों ही रिचर्ड को बचाने के लिए जाते हैं, जहाँ पे पता चलता है कि रिचर्ड तो ऑलमोस्ट यहाँ से उड़ान भरने के लिए तैयार है। रिचर्ड किसी की बात नहीं मानता और सीधा वहाँ से जंप कर जाता है। पता चलता है कि रिचर्ड का एक्सीडेंट हो जाता है और वो बेचारा नहीं तैर पाता और सीधा पानी के अंदर गिरता है। ओल्गा और किकी कैसे तैसे उसे बचा के वापस ऊपर लाते हैं। अब ये तीनों ही एक साथ ऊपर उड़ने लगते हैं, जो कि बादलों के भी ऊपर तक चले जाते हैं। उड़ते उड़ते काफी रात हो चुकी थी और इन्हें पता चलता है कि एक प्लेन सीधा इनकी तरफ आ रहा है। ये तीनों ही उससे बचने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन ओल्गा उस प्लेन से टकरा जाता है और उसके कारण बेहोश हो जाता है। किकी और रिचर्ड दोनों ही ओल्गा का वजन नहीं सह पाते क्योंकि ओल्गा बहुत ज्यादा भारी था। इन्हें पता चलता है कि इनके हर तरफ पानी है और ये कहीं पे भी नीचे नहीं उतर सकते। बादलों से नीचे आते ही इन्हें एक शिप दिखाई देती है और ये वहीं पे ओल्गा को ले जाते हैं। ओल्गा बेहोश था, जिसे उठाने की ये दोनों बहुत कोशिश करते हैं। आखिर में ओल्गा उठ जाता है। रात होने पे तीनों यहीं रुकते हैं और अगली सुबह इन्हें पता चलता है कि ये शिप भी अफ्रीका की तरफ ही जा रहा है। बगुलों का झुंड अफ्रीका पहुंच चुका था, लेकिन मैक्स अपने पेरेंट्स से बहुत गुस्सा था कि आखिर वो रिचर्ड को वहीं छोड़ आए। मैक्स भी भड़क जाता है और अकेला ही वहाँ से चला जाता है। क्लॉडियस उसके पीछे पीछे जाता है उसे समझाने के लिए। मैक्स को वहाँ चट्टानों के नीचे एक छेद दिखाई देता है और वो उसी के अंदर जाने लगता है। पता चलता है कि वो इतनी गहरी थी कि वो सीधा जाके नीचे गिर जाता है। क्लॉडियस ज्यादा बड़ा था और उसके अंदर नहीं जा पाता। दूसरी तरफ ये तीनों भी अब अफ्रीका तक पहुंच गए थे। वहाँ पे दो कबूतर इन्हें बताते हैं कि कुछ देर पहले ही यहाँ पे बगुलों का झुंड आया था। साथ ही में उन्हें ये भी पता चलता है कि उनका लीडर क्लॉडियस, जिसका एक बेटा मैक्स है, वो कहीं खो गया है। ये कबूतर इन तीनों को ही वहीं ले जाते हैं जहाँ पे बगुले रुके हुए थे। और अब तक यहाँ पे रिचर्ड भी पहुंच जाता है और आते ही पूछता है कि आखिर मैक्स कहाँ गया। अरोरा रिचर्ड को देख के खुश थी और टेंशन में भी थी कि आखिर ये यहाँ पे कैसे आ गया। क्लॉडियस बताता है कि मैक्स इसके अंदर गिर गया है। अब रिचर्ड बिना किसी की परवाह करे सीधा आगे बढ़ता जाता है और उसके दोनों दोस्त भी रिचर्ड के पीछे पीछे आने लगते हैं। पता चलता है कि ये बहुत ही खतरनाक गुफा है क्योंकि यहाँ पे कई सारी हड्डियाँ पड़ी थी। अंदर जाने के बाद इन्हें मैक्स मिल जाता है जिसकी हालत काफी खराब थी, लेकिन मैक्स जैसे ही उठता है तो वो रिचर्ड को देख के खुश हो जाता है कि आखिर उसका भाई उसे बचाने के लिए आया है। धीरे धीरे करके ये सब बाहर आने ही वाले थे और तभी इतनी देर के अंदर एक जानवर आ जाता है जो कि इनके ऊपर बुरी तरीके से अटैक करने वाला था। रिचर्ड का एक पैर पत्थर के नीचे आ जाता है और वो वहाँ से नहीं निकल पाता। क्योंकि उस स्कंक का ध्यान डिस्ट्रैक्ट करने के लिए वहाँ पे डांस करने लगता है और इतनी ही देर में रिचर्ड अपने पैर को छुड़ा लेता है। रिचर्ड उन तीनों को कहता है कि तुम तीनों यहाँ से बाहर जाओ, इसका ध्यान मैं भटकाता हूँ। वो उस स्कंक को बहुत दौड़ाता है जिसके कारण स्कंक ने अपनी ही गुफा को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दिया था। ये तीनों तो बाहर आ गए थे लेकिन अभी तक भी रिचर्ड बाहर नहीं आया था।
आखिरकार रिचर्ड काफी देर बाद चालाकी से बाहर आ जाता है और अपनी फैमिली से आके मिलता है। अरोरा उसे गले लगा लेती है और उसे माफी भी मांगती है और कहती है कि आज के बाद वो उसे कहीं अकेला नहीं छोड़ेगी। रिचर्ड अपनी फैमिली से अपने दोस्तों को मिल पाता है। क्लॉडियस को भी बहुत गिल्ट फील होता है कि कभी भी उसने रिचर्ड को उसकी फैमिली का हिस्सा नहीं समझा, लेकिन आज उसके बेटे को रिचर्ड नहीं बचाया। और इसी के साथ गाइस ये शानदार मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।